स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है कि the maximum acceleration of a particle, पहले तो लिख लो maximum acceleration होता है क्या है। तो maximum acceleration होता है, सिर्फ मैग्नीट्यूड लिख रहे हैं, होता है minus omega square A, minus होता है डायरेक्शन की वजह से, बट सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है omega square A, omega angular frequency, A amplitude है, ठीक है। ये maximum acceleration होता है। तो the maximum acceleration of particle in SHM is made two times, इसको कर दिया दो गुना, इसको दो गुना कर दिया, इसको दो गुना कर दिया, keeping the maximum speed constant. अब maximum speed भी लिख लो कितना होता है, maximum speed होता है ओमेगा ए। तो हम क्या करने वाले कि इसको चेंज नहीं कर रहे हैं, इसको constant रख रहे हैं, लेकिन इसको दो गुना करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि it is possible when A B C D, इन चार में से कौन सा सही है। तो तुम ऑप्शन खुद से देखो, हम तुमको बता रहे कौन सा सही है। एक्चुअल में क्या होगा कि अगर सपोज करो कि हम इसमें कोई चेंज नहीं चाहते हैं, ओके, इसमें कोई चेंज नहीं चाहते, ओमेगा का और ए का जो प्रोडक्ट है इसमें कोई चेंज नहीं चाहते, तो हमको इसको दो गुना करना है। तो इसको दो गुना करना है तो ओमेगा ए को तो चेंज नहीं करना है, into omega, omega square A है तो ओमेगा इंटू ओमेगा ए। तो अगर हम मान लो कि ओमेगा को डबल, अ, कर दे रहे हैं तो ओमेगा हो जाएगा two omega into two omega into A, तो ये क्या आ जाएगा फोर ओमेगा ए। लेकिन हमको तो इसको दो गुना ही करना था, चार गुना तो करना नहीं था, मतलब कि एम्पलीट्यूड को भी हाफ करना पड़ेगा, तो ये दो गुना हो गया, ठीक है। अब देखो ओमेगा को डबल किए और एम्पलीट्यूड को हाफ किए तो क्या ये चेंज हुआ? वी मैक्स तो अभी भी वही है। समझ, बात समझ, बात समझो, लॉजिकल क्वेश्चन कि फ्रीक्वेंसी को अगर डबल कर दें और एम्पलीट्यूड को हाफ कर दें, दिमाग लगाना पड़ेगा, ऐसे कुछ रटा रटाया नहीं कि हाँ रट के आ गए और सी लगा दे, नहीं, ये जो है ये डबल होना चाहिए और ये फिक्स होना चाहिए, ठीक। तो तुम क्या करो, ओमेगा को डबल करो और एक्स एम्पलीट्यूड को हाफ करो और इसमें पुट करो। तो ओमेगा को डबल करोगे तो टू ओमेगा का square into A by two, तो four omega square into A by two, तो यहाँ से क्या आ जाएगा टू ओमेगा स्क्वायर हो गया ना डबल। तो एक्सेलरेशन को डबल कर दिया लेकिन velocity अभी भी उतना ही होगा, अभी भी उतना ही होगा। तो फ्रीक्वेंसी को डबल कर दो और एम्पलीट्यूड को हाफ कर दो, एंगुलर फ्रीक्वेंसी जो ओमेगा है उसको डबल कर दो और एम्पलीट्यूड को हाफ कर दो, तो वी मैक्स का वैल्यू नया वाला हो जाएगा Two omega into A by two, two two कटा तो अभी भी ओमेगा ए आ रहा है, और नया एक्सेलरेशन जो होगा नया वाला, फ्रीक्वेंसी को डबल किया और एम्पलीट्यूड को हाफ किया तो टू ओमेगा का होल स्क्वायर हो गया four omega square into A by two, ये दो से दो बार में कटा तो टू ओमेगा स्क्वायर ए। तो क्या ये शुरू के एक्सेलरेशन का डबल हो गया है? हाँ हो गया है, लेकिन ये तो उतना का उतना ही है, इसीलिए सी ऑप्शन इसमें सही होगा। आया समझ में बात? क्लियर है? Any doubts? No doubts. Okay, so thank you so much for watching.